नमस्कार दोस्तों, B K Education में आपका स्वागत है। तो आप सभी के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना है, जैसा कि आप लोग थंबनेल पहले ही देख चुके होंगे और आप लोग समझ भी गए होंगे। और ये सूचना upsssc जो आपकी वैकेंसी आई है, जैसे कि देखिए हमारे चैनल पर मैक्सिमम स्टूडेंट upsssc je भर्ती से संबंधित न्यूज़ देखते रहते हैं और क्लासेस भी देखते रहते हैं, तो ये उनके लिए भी है। और जो अदर वैकेंसीज के लिए देख रहे हैं जो है नौकरी के लिए, वो उनके लिए भी ये न्यूज है। तो आप इस वीडियो को सभी को आप शेयर करके उनको सूचित कर सकते हैं, ठीक है, ऐसा कोई इसमें पाबंदी नहीं है। ये जो है जो upsssc अभी तक एग्जाम कैलेंडर नहीं रिलीज किया है उससे संबंधित है। और एग्जाम ही कैलेंडर नहीं, अगर हम सही मायने में देखें तो upsssc एक तरह से एकदम सुस्त हो गया है। अभी तक कुछ एक्टिव था, लेकिन एक्टिव किस मामले में, पुराने रिजल्ट निकालने के मामले में, लेकिन नए काम तो कुछ नहीं हो रहे हैं ना। तो उस पर थोड़ा सा यहाँ पर क्या है कि विशाल धरना का पूरा आयोजन किया गया है upsssc कार्यालय, यानी कि upsssc जो ऑफिस है वहां पर महाधरना का है 25 अक्टूबर 2024, यानी कि परसों की डेट में 25 अक्टूबर को सुबह 10 बजे सभी को वहां पर पहुंचना है। और ये भारी संख्या में आप लोग पहुंचे, ज्यादा से ज्यादा लोग को लिवा कर भी आप घसीटते जाइए, वहां पर पहुंचिए, क्योंकि ज्यादा लोग रहेंगे ना तो उसका एक फर्क पड़ेगा, ठीक है, उसका एक फर्क पड़ेगा, आयोग पर प्रेशर पड़ेगा, सरकार पर, गवर्नमेंट पर प्रेशर पड़ेगा, मीडिया में तमाम चीजें आएंगी, तो उससे क्या होगा कि आपका जल्दी से upsssc हो सकता है कि एग्जाम कैलेंडर रिलीज कर दे, एग्जाम स्टार्ट करा दे, और भी चीजें और भी डिमांड है, यही एक डिमांड नहीं है। यहाँ पर अगर डिमांड की बात करेंगे तो मैं यहाँ पर आपको थोड़ा सा बता दूं, अवगत करा दूं कि किन किन चीजों को लेकर यहाँ पर ये जो है upsssc आयोग सभी लोग जा रहे हैं। पहली चीज तो यह है कि ये जो टेट 2021 की अभी कुछ वैकेंसीज बची हुई हैं जो कि वो कंप्लीट नहीं हुआ है। पेट 2022 की पूरी की पूरी बची हुई है वैकेंसीज, उसका भी पेपर नहीं हुआ अभी एक भी। पेट 2023 का आया है, उसका तो भी समझिए कि शुरुआत ही नहीं हुआ। तो ये सारे जो विज्ञापन आए हुए हैं इनकी एक तरह से लिस्ट आ जाए। जैसे चुनाव जब होता है तो चुनाव होने के पहले सारी चीजें आ जाती हैं लिस्ट, कब चुनाव होगा, कब रिजल्ट आएगा, कब जो है सरकार बनेगी। तो भैया उसी प्रकार से इधर से भी पूरा प्लानिंग होना चाहिए, प्लानिंग के अनुसार ही, ताकि विद्यार्थी अपना पढ़े भी। जब प्लानिंग ही नहीं रहेगी तो फिर मतलब क्या है, फिर सारी चीजें फिर प्रॉपर वे में नहीं हो पाती हैं।
और दूसरा ये डिमांड है कि विज्ञापन से अंतिम परिणाम तक नौ माह से अधिक का समय न लिया जाए, यानी कि जैसे कोई वैकेंसी अब अब क्या नौ महीने, अब तो सारा नौ महीने खत्म, जितना जल्दी करा सके उतना जल्दी, लेकिन अगर कोई विज्ञापन आता भी है तो वो नौ महीने से ज्यादा समय ना लगे उसमें, ठीक है, उसके पहले उसके रिजल्ट आ जाने चाहिए। परीक्षा रिजल्ट में सभी अभ्यर्थियों की रैंक जारी की जाए, क्योंकि रैंक इसमें नहीं आता है तो ये प्रॉब्लम होती है स्टूडेंट्स के लिए। तो रैंक के साथ रिजल्ट आना चाहिए, जैसे रिजल्ट हर एक चीज का आता है उस तरीके से, ठीक है। और वेटिंग लिस्ट का भी प्रावधान हो हर भर्ती में। वेटिंग लिस्ट से उन ऐसे अभ्यर्थियों को मौका मिल जाता है जो अभ्यर्थी काफी मेहनत के साथ लगे हुए होते हैं और पता चला एक दो नंबर के साथ वो जो है वो कट ऑफ में नहीं आ पाते, तो ऐसे लोगों को मौका मिल जाएगा। क्योंकि बहुत सारे लोग, जैसे अभी लेखपाल में ही देखिए, बहुत सारी सीटें खाली रह गई थी, नहीं ज्वाइन किए, फिर तब तक बीडीओ का रिजल्ट आ गया, तब तक वन दरोगा का रिजल्ट आ गया। अब पता चला कि मेरे ही जानकारी में एक ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका तीनों में हुआ है। अब बताइए वो दो वैकेंसी को तो छोड़ ही देंगे, तो बच्चे क्या सिर्फ एक ज्वाइन करेंगे तो दो की सीटें तो खाली गई। तो ऐसा अगर वेटिंग लिस्ट का प्रावधान हो कि ताकि वो सीटें भरी जा सकें, वेटिंग लिस्ट रहे, बाद में बुलाया जा सके। तो ये सारी मांगे हैं, इन मांगों को लेकर 25 अक्टूबर को जो है upsssc एक तरह से ये सुधार आंदोलन है ताकि upsssc सुधर जाए, लेकिन सुधरने वाला तो है नहीं, फिर भी कुछ सुधर जाएगा तो सबका भला हो सकेगा इसके लिए। तो इसके लिए सभी लोग ये डिसाइड किए हैं, सभी कोचिंग संस्थान सब ये डिसाइड किए हैं कि 25 अक्टूबर को वहां पर विशाल धरना दिया जाए। इसके लिए जो एड्रेस है, एड्रेस भी मैं आपको बता दूं, कुछ लोग अगर भ्रम भ्रमित हो रहे होंगे कि कहां पर पहुंचना है, लखनऊ में, लखनऊ में तो जा रहे हैं तो कहां पहुंचना है, तो आपको बता दें कि पिकअप भवन upsssc का एड्रेस है, पिकअप भवन, उसी पे upsssc का ऑफिस है, वहीं पर गेट पे सुबह 10 बजे सभी लोग को पहुंचना है 25 तारीख को, ठीक है। ये गोमती नगर में है, गोमती नगर जो है जो लखनऊ में, वहीं पर है ये। ये मैं आपको बता देता हूं, देखिए यहाँ पर आप गूगल पे भी डालेंगे upsssc आयोग के नाम से तो वो निकल के आ जाएगा, थर्ड फ्लोर पिकअप भवन, विभूति खंड, गोमती नगर, लखनऊ, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पहुंचना है। गूगल मैप के थ्रू भी आप देख सकते हैं और यहाँ से आप देखकर पहुंच जाइए। और आप ऐसे ही चारबाग स्टेशन पे पहुंचते हैं तो वहां से आपको जो है ऑटो वगैरह और जो है मेट्रो वगैरह सब सुविधाएं हैं, तो वहां पर पहुंचिए आप लोग ज्यादा से ज्यादा लोग को, और ज्यादा से ज्यादा लोग को तो इस न्यूज को बता भी दीजिए। अगर नहीं वीडियो शेयर कर रहे हैं तो आप मुंह से ही बता दीजिए ताकि उनको जानकारी हो जाए और पहुंच सके। खासकर जो लखनऊ में रहने वाले हैं वो तो रूम पे ना सोएं, वो तो सुबह उठते ही अपना नाश्ता पानी करके पहुंच जाएं, इसलिए कि उनको तो कुछ सोचना है नहीं। लेकिन हाँ, जो लोग दूर दराज से जा रहे हैं उनको एक बार सोचना भी है, लेकिन हाँ कोशिश करें जरूर पहुंचे।
देखिए ये आपकी लड़ाई है। अगर आप सोच रहे हैं कि हम बैठे रहेंगे, जा तो रहे हैं और लोग, तो फिर वो नहीं हो पाएगा, क्योंकि आप ही में से अगर ऐसे दस सौ लोग सोचेंगे तो फिर वही सौ लोग बैठे रहेंगे, वही अगर उसमें से पहुंच जाएंगे तो वहां पर थोड़ा सा संख्या बढ़ने से प्रभाव पड़ता है, उसका इफेक्ट आएगा, तो आपको खुद रिजल्ट उसका देखने को मिलेगा। ठीक है, तो इसीलिए ज्यादा से ज्यादा ये अपने हक की लड़ाई है। अगर आप अपने हक को पाने के लिए नहीं जा पा रहे हैं तो कोई मतलब नहीं है फिर आपका तैयारी वारी करने का। इसलिए कि भैया आप तैयारी कर रहे हैं तो आप कुछ जाइए, कुछ करिए। देखिए बिना आगे हाथ पैर मारे कुछ नहीं होने वाला। हम लोग कितना भी कोशिश करेंगे, आपको सूचित करेंगे, बताएंगे कि ये करिए वो करिए, हाँ ठीक है ऐसा करिए वह, लेकिन करना तो तभी होगा जब आप लोग खुद जाएंगे, चीजें खुद करेंगे वहां पर। ठीक है, क्योंकि बहुत सारे लोग लगे हुए हैं, जा रहे हैं। अब ये ना सोचिए कि हम तो, हमारी वैकेंसी तो पेट से है, ये मत सोचिए। हम तो कहते हैं कि जो लोग फार्म नहीं भी भरे हैं वो भी स्टूडेंट वहां पर जाएं, क्योंकि आगे आने वाले अगर जल्दी से ये सारे पेपर हो जाएंगे और भर्तियां आगे प्रोसीड होंगी और ये सुधर जाएगा अगर यूपी ट्रिपल एस सी, तो आपका भी भला होने लगेगा, क्योंकि आप अगली बार जो भी संभावित भर्तियां होंगी उसमें आप एलिजिबल होंगे, उसके लिए फार्म डालेंगे तो आप भी उससे बेनिफिट आपको मिलेगा। तो इसलिए हम ये कहते हैं कि आप लोग से कि रिक्वेस्ट है कि आप लोग वहां पहुंचिए, ज्यादा से ज्यादा लखनऊ जाइए। जो लोग दूर दराज से हैं वो कल ही ट्रेन पकड़ के शाम को निकल लें और सुबह वहां पर पहुंच जाएं। और फिर उधर से आने का भी ट्रेन हर जगह के लिए, चाहे वो बनारस से हो चाहे वो प्रयागराज से हो, हर जगह के लिए शाम को फिर वहां से ट्रेन है। ठीक है, और एक नहीं दो दो ट्रेनें हैं, तो शाम को फिर वहां से बैठिए और सिर्फ फिर अपने अपनी जगह पर पहुंच जाइए। तो इस तरीके से आप लोग वहां पर पहुंचिए। और ये देखिए, मैं फिर वही चीज कह रहा हूं कि अगर अब नहीं आप जागोगे तो समझ लीजिए कि फिर आप जाग नहीं रहे हैं। क्यों? क्योंकि मैं बहुत बार कह चुका हूं, पढ़ाई भी करिए, पढ़ाई के साथ साथ आपको ये भी करना पड़ेगा। ये यूपी है, यूपी में ऐसे सरल तरीके से नौकरी नहीं मिलती, समझ रहे हैं। ये आ, कोई यहां पर सांसद विधायक नहीं बन रहा है कि सरल तरीके से बस हो जाएगा, नहीं। इसके लिए आपको धक्का मुक्की सब चीजें, बहुत चीजें करनी पड़ेंगी। अभी क्या, अभी तो ये तो पेपर कराने के लिए हो रहा है, अभी तो रिजल्ट निकालने के लिए, फिर हर चीज के लिए आपको करना पड़ेगा, तब जाके आपको नौकरी मिलेगी। इतना सरल नहीं नौकरी है, ठीक है, कि घर से बुला के दे देंगे। तो इसलिए ज्यादा से ज्यादा लोग आप लोग जाइए, इकट्ठा होइए। और एक ही मुद्दा नहीं है कि सिर्फ एग्जाम कैलेंडर को रिलीज किया जाए, मुद्दे तो बहुत हैं, ठीक है, जो कि अगर यूपी ट्रिपल एस सी सुधर जाएगा तो समझिए कि सबका कल्याण होगा। अब मैंने बता भी दी आपको पॉइंट वाइज क्या क्या मुद्दे हैं, ठीक है। तो इसलिए ज्यादा से ज्यादा, अच्छा हम तो कहते हैं कि आप जितने लोग, जैसे अगर आप ही एक हर व्यक्ति अगर ये सोच ले कि हमारे रूम में चार लोग हैं, हम चारों लोग को इन्फॉर्म कर दें, उसमें से कम से कम एक दो चले जाएं, ऐसे करके हर जितने लोग यहाँ पर सुन रहे होंगे या वीडियो देख रहे होंगे, अगर आप सबको बताएंगे तो ये बात जो भी स्टूडेंट है, लाखों स्टूडेंट, देखिए अभी पेट का फार्म आएगा तो उसमें 24-25 लाख फार्म भरेंगे लोग, इधर अगर उसमें से एक लाख डेढ़ लाख पहुंच रहे हैं ना तो बहुत पहुंच रहे हैं, लेकिन कम से कम पहुंचिए तो। हर व्यक्ति यही सोचेगा तो फिर कोई मतलब नहीं निकलेगा। अभी कुछ दिन पहले धरना होने वाला था तो लोग वो भाई तब तक पता चला कि या ये आ गया वो गया। कल अगर कुछ आता भी है ना तब वो नहीं रुकिएगा, हम तो कह रहे हैं मत रुकिए, भले कुछ आता है कि हाँ रुको, या मान लीजिए लिस्ट आ गई, फलाना धमाका आ गया, तब वो मत रुकिए, जाइए, क्योंकि ये ऐसे लबनचूस देने से फुसला फुसलिए मत, ठीक है। क्योंकि अगर एक बार सारी चीजें क्लियर हो गई तो समझिए कि आपका फिर कल्याण हो जाएगा, क्योंकि आप तैयारी भी करेंगे ना तो उसका एक अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। क्योंकि अगर तैयारी आप जोरों शोरों पे करते रहें और पता चला अभी पेपर ही नहीं हो रहा, टला जा रहा टला जा रहा, कुछ पता ही नहीं चल रहा है, तो वो फिर अंदर एक मोटिवेशन नहीं बनता है। और मोटिवेशन तभी बनता है जब आपको टारगेट क्लियर हो कि हाँ इस टारगेट पे हमें लड़ाई लड़नी है। तो पता चला कि आपको टारगेट ही नहीं क्लियर है, तो कम से कम टारगेट तो क्लियर हो, तो उसके लिए आपको जाना है 25 अक्टूबर UPSSSC पिकअप भवन, गोमती नगर, लखनऊ, ठीक है। वहीं 10 बजे पहुंचना है गेट पर। और ये नहीं कि कहीं पर गार्डन या इको गार्डन, ये सब मत सोचिए, वहां पे नहीं जाना है, सीधे कार्यालय जाना है और वहीं पर सीधे आपको आ, जो है जो भी वहां पे बहुत सारे लोग मिलेंगे, हर बहुत सारे टीम जा रही है तो जगह जगह से, तो वहां पर मिलेंगे और वहां पर सब आप लोग इकट्ठा होकर एक यूनिटी बनाइए, ऐसा नहीं अलग अलग यूनिटी बनाइए, जिससे क्या होगा उसका एक इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है। चलिए, थैंक यू सो मच. और ये ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इसको बारे में सूचित करिए ताकि लोग इसको जानकारी उनको मिले कि हाँ ये धरना हो रहा है और वहां पर अगर पहुंच सके तो पहुंचेंगे, ठीक है। चलिए, थैंक यू सो मच, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।